प्रिय विद्यार्थियों, मैं डॉक्टर गीताराम शर्मा, सह आचार्य हरिदेव जोशी, राजकीय कन्या महाविद्यालय बांसवाड़ा। अभिज्ञान शाकुंतलम के अभी तक तीन अंक पूरे हो गए और अब जब चौथे अंक की, चतुर्थ अंक की चर्चा प्रारंभ करें, उससे पहले चतुर्थ अंक के विषय में कुछ विशेष चर्चा कर लेनी चाहिए। देखिए, कालिदास के काव्यों की समीक्षा के संदर्भ में समीक्षक समाज में एक श्लोक बड़े आदर के साथ प्रचलित है। ये मैंने ऊपर जो शेयर किया है, लिखा हुआ है, सो लिखा हुआ है, काव्येषु नाटकम रम्यम तत्र रम्या शकुंतला तत्रापि चतुर्थोऽङ्कः तत्र श्लोक चतुष्टयम। इसका अभिप्राय ये हुआ कि काव्यों में नाटक रमणीक है, उन नाटकों में भी शकुंतला, शकुंतला का अभिप्राय यहाँ अभिज्ञान शाकुंतलम, ये बहुत रमणीक है। और अभिज्ञान शाकुंतलम में भी चतुर्थ अंक बहुत रमणीक है और चतुर्थ अंक में भी श्लोक चतुष्टय, चार श्लोक बहुत रम्य हैं। यहाँ इस श्लोक के माध्यम से समीक्षक कहना यह चाहता है कि यो तो देखिए, मोटे तौर पर हम जब काव्यों का विभाजन करते हैं, सामान्यतः कवि का कर्म काव्य है, कवि कर्म काव्य, तो काव्य का प्रथमतः विभाजन ऐन्द्रिक आधार पर पाठक या सहृदय उसको इंद्रियों के जिन जिन इंद्रिय माध्यमों से ग्रहण करता है, उसके आधार पर उसकी दो विधाएं, दो प्रकार हैं। एक विधा तो एक प्रकार तो ये होता है कि जो काव्य पढ़ करके या सुन करके बुद्धि से ग्रहण किए जाते हैं और हृदय में धारण किए जाते हैं और आनंद लिया जाता है उनका। ऐसे काव्य को श्रव्य काव्य कहते हैं। श्रव्य काव्यों की महाकाव्य आदि अनेक शाखाएँ, महाकाव्य, खंड काव्य, है ना? और पहले तो श्रव्य काव्यों में गद्य, पद्य, चंपू, फिर गद्य के अनेक प्रकार, कथा, आख्यायिका आदि आख्यायिका आदि, फिर पद्य के भी महाकाव्य, खंड काव्य, गीत काव्य आदि, फिर चंपू तो श्रव्य काव्य। दूसरी जो विधा होती है काव्य का, दूसरा जो प्रकार होता है, वो होता है दृश्य काव्य। दृश्य काव्य में दृश्य काव्य को सुना भी जाता है कानों से और आँखों से देखा भी जाता है। दृश्य काव्य को ही हम रूपक और उपरूपकों के रूप में देखते हैं। दृश्य काव्य माने जिसको आँखों के द्वारा देखा भी जा सके। तो दृश्य काव्य के भेदों में रूपक और उपरूप उपरूप उपरूपक होते हैं। तो नाटक आदि दस रूपक हैं। आप जब आगे के स्तर पर पढ़ोगे नाट्यशास्त्र को तो नाटक, प्रकरण, व्यायोग समवकार डम, डिम, ईयामृग, अंक, वीथि, प्रेषण इत्यादि इत्यादि जो दस उपरूपक हैं और नाटक आदि अठारह उपरूपक हैं, वे सब दृश्य काव्य में आते हैं। तो श्रव्य और दृश्य दोनों प्रकार के काव्यों में अधिक रमणीक, अधिक सुंदर कौन सा काव्य हुआ? नाटक रमणीक हुआ। नाटक काव्येषु नाटकम रम्यम। क्योंकि जो नाटक है ना, ये दृश्य काव्य के अंतर्गत आता है और दृश्य काव्य में भी सर्वोत्तम प्रकार है दृश्य काव्य का, नाटक। तो नाटक इसलिए रमणीक है क्योंकि ये कानों से सुना जाकर के, कानों से तो सुना जाता ही है, आँखों से देखा जाता है। और जो चीज़ आप खुद जान लें कि जो वस्तु या जो घटनाएँ या जो कथानक या जो कार्य कानों से सुना भी जाए और साथ में आँखों से देखा भी जाए, स्वाभाविक है वो श्रव्य काव्य की अपेक्षा केवल जो देखे जाते हैं उनकी अपेक्षा ज़्यादा रमणीक होगा ही। इसलिए कहा काव्येषु नाटकम रम्यम, क्योंकि नाटक चाक्षुष भी होता है। चाक्षुष मतलब आँखों से देखा भी जाता है। नाटक को चाक्षुष यज्ञ कहते हैं। अब नाटक तो सैकड़ों हैं, सैकड़ों क्यों बल्कि हजारों हैं। तो सभी नाटकों में यद्यपि नाटक रमणीक होता है, लेकिन उन सभी नाटकों में यदि आंतरिक तुलना करें तो तत्रम्या शकुंतला, तो वहाँ अभिज्ञान शाकुंतलम नाम का जो नाटक है, महाकवि कालिदास का नाटक, वह बहुत रमणीक है, रम्य है, मनोहर है।
अभिज्ञान शाकुंतलम का भी यदि इस रमणीकता का मूल्यांकन और ज़्यादा सीमित दायरे में करें तो अभिज्ञान शाकुंतलम का चतुर्थ अंक बहुत प्यारा है। अभी मैं बताऊंगा ये चतुर्थ अंक क्यों अधिक प्यारा है। और ज़्यादा सिमट के जाएं तो इन चार अंकों में भी जो श्लोक चतुष्टयम, चार श्लोक बहुत अत्यधिक रमणीक हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि काव्यों में सर्वोत्तम काव्य नाटक, नाटकों में भी सर्वोत्तम नाटक अभिज्ञान शाकुंतलम, अभिज्ञान शाकुंतलम में भी सर्वोत्तम अंक, यूँ तो सा, सात अंक हैं लेकिन सर्वोत्तम अंक चतुर्थ अंक है, और चतुर्थ अंक में भी सर्वोत्तम चार श्लोक। अब ये कहिए वो चार श्लोक मैं बीच में बताऊंगा, पढ़ाऊंगा उनको। ये चार श्लोक इस नाटक के हृदय हैं। अब हम चर्चा इस बात पर करते हैं कि चतुर्थ अंक ही क्यों रमणीक है। देखिए, यो कोई भी अंक कम नहीं है। महाकवि कालिदास यद्यपि एक विश्व कवि हैं और साहित्य के माध्यम से समाज को, संस्कृति को, धर्म व्यवस्था को जो कुछ भी दिया जा सकता है, कालिदास उस पर खरे उतरे हैं। लेकिन चतुर्थ अंक में, चतुर्थ अंक में तो साहित्यिक धर्म के निर्वाह का चरम परिणति है। इस नाटक के चतुर्थ अंक की विशेषताओं के रूप में देखते हैं तो पहली बात तो इसमें यह है कि विशुद्ध सामाजिक अंक है ये। देखिए, नाटक में संसार के लिए आवश्यक और संसार जिसके बिना चल नहीं सकता वो द्वैत भाव इसमें खूब है। अब यहाँ देखिए कैसा अद्भुत संगम है। एक तरफ दुर्वासा का साप है तो एक तरफ कण्व की सहनशीलता है। तो रौद्र और सहिष्णुता, प्रेम, इन दोनों जो जो दो विरोधी तत्व हैं उन दोनों का बड़ा अद्भुत समन्वय इस अंक में है। दुर्वासा शाप देते हैं, कण्व कम नहीं थे। कण्व ऋषि दुर्वासा के दिए गए साप का साप दे करके ही बदला ले सकते थे, लेकिन नहीं, उन्होंने दुर्वासा के साप को बदला नहीं लिया, स्वीकार किया।
दूसरा इस नाटक में जो अद्भुत बात है वो शकुंतला की विदाई का दृश्य बहुत बहुत ही वात्सल्य से परिपूर्ण है। करुणा है उसमें, वात्सल्य में करुणा घुली हुई है। एक पिता अपनी पुत्री को जब प्रथम बार पति गृह के लिए विवाह के बाद विदा करता है तो उस पिता के हृदय का जो मर्म है, जो उसकी जो जो उसकी प्रेम की जो अनुभूति है, उस प्रेमानुभूति कैसी होती है, इस प्रेमानुभूति का एक छोटा सा, एक प्रेमानुभूति का कुछ अंश कण्व ने कहा है कि मेरी जो स्थिति है मैं बता नहीं पा रहा हूँ। सचमुच ये एक ऐसा दृश्य है जिसको एक पिता पिता बनकर के ही महसूस कर सकता है। तो एक पुत्री के विदा करते समय पिता की मनोदशा की दृष्टि से और पुत्री के प्रति पिता का स्नेह, ये आज के समाज में भी बहुत उपयोगी है। आज जब बालिकाओं पर बालिकाओं पर क्षुद्र दुर्भावों के कारण संकट आता है, तब उस समय का कंडु, उस समय के कंडु, वो भी एक ऐसी पुत्री जो उनकी पुत्री नहीं है, उसको कितना प्यार देते हैं, कितना दुलार देते हैं, उसको विदा करते समय कैसे करुणा से भर जाते हैं, वह कंडु भी खुद बताते हैं कि मैं मुझ वनवासी की जब ये स्थिति है तो गृहस्थों की क्या दशा होती होगी जो अपनी पुत्रियों को विदा करते हैं। तो बड़ा मार्मिक वर्णन है। देखिए, शकुंतला ने एक तरह से आज की भाषा में देखें तो माता आश्रम के विपरीत कार्य किया है। आश्रम का आश्रम में प्रेम आदि के लिए आश्रम नहीं हुआ करते हैं, आश्रम में अध्ययन अध्यापन होते हैं। लेकिन शकुंतला ने वहाँ न केवल प्रेम किया, छुप करके विवाह भी किया, माता पिता की अनुमति भी नहीं ली। इसके बाद भी कण्व ने उस विवाह को स्वीकारा ही नहीं, बहुत आदर के साथ स्वीकार करते हुए और पुत्री को वैसा ही प्रेम दिया जो सामान्य विवाह के अवसर पर विदा उत्सव दिया, उससे ज़्यादा दिया। तो शकुंतला की करुणार्द्र विदाई का दृश्य बहुत सुंदर है। इसमें आश्रम में प्रकृति और मनुष्य के बीच के जो रिश्ते हैं वो बहुत मधुर हैं, बहुत मधुर है इस नाटक में, वह इस नाटक में लिखा हुआ है। अच्छा, कण्व एक बात और छूट गई, कण्व केवल विदा नहीं करते हैं, पूरा सामाजिक सरोकार जब पुत्री विदा होती है, तब माता पिता को क्या संदेश देना चाहिए? वह पुत्री को अपने परिवार के प्रति कर्तव्यों का भी पाठ पढ़ाते हैं। वो बताते हैं कि बेटा तुमको जब वहाँ चली जाए तो तुमको गुरुओं की सेवा करनी है, सखियों का जो सपत्नी जन है, जो सौत हैं, उनके साथ सखियों का साथ व्यवहार करना है, पति के रुष्ट हो जाने पर भी रोष नहीं करना है, सेवक परिजनों के प्रति उदार रहना है। और ऐसी जो बालिकाएँ हैं और विवाह के बाद वो गृह लक्ष्मी कही जाती हैं और जो ऐसा नहीं कर पाती हैं वो कुल की आधी बीमारी होती हैं। वो केवल पुत्री को नहीं समझाते हैं, उस राजा को भी संदेश देते हैं कि हम साधु हैं, यह यह विचार कर लेना और तुम्हारा कुल बहुत ऊंचा है, ये विचार कर लेना। इन दोनों बात ये दोनों बातें विचार करके मेरी पुत्री के प्रति जो व्यवहार तुमको करना है वह एक न्यूनतम उस, उसको कम से कम जो मानवीय आवश्यकताएं, मानवीय अपेक्षाएं, वह तो उसको होनी ही चाहिए। इससे अधिक उसको मिलता है तो उसका भाग्य। तो ये भारतीय समाज में माता पिता यही चाहते हैं कि उसकी पुत्री की न्यूनतम आवश्यकताएं तो पूरी हों, इतनी तो उनका अधिकार है, और आगे ईश्वर की इच्छा। इसी तरह प्रकृति के प्रति इस नाटक में बहुत अच्छा हम देखते हैं, शुरू में ही जब शकुंतला विदा होती है तो रत्नाभूषण तो यहाँ है नहीं, तो वो शिष्य कण्व की आज्ञा से शिष्य पुष्प लेने जाते हैं और वहाँ पर वृक्ष ही शकुंतला के लिए उपहार दे देते हैं। ये सब मैंने जो इसमें नोट्स जो शेयर किए हैं उसमें सब लिखा हुआ है, आपको पढ़ना। शौभों के चिदिंदु पांडु तरुणा मांगल्यमाविष्कृतम, ये सब श्लोक आएंगे मूल में भी। तो फिर जब शकुंतला विदा होती है तो विदा होते समय न केवल मनुष्य और सखियां और जो है उसके सहचर दुखी हैं उसकी विदाई से, बल्कि उदगलित उदगलित दर्भ कबला मृग्य परित्यक्त नर्तना मयूरा, हिरणियाँ घास खाना छोड़ देती हैं, मोर नाचना छोड़ देते हैं, लताएं पीले पत्तों के बहाने से मानो आंसू बहाने लग जाती हैं। ऐसा सुंदर मनुष्य प्रकृति का अंतरंग संबंध है इस नाटक में। इसलिए यह नाटक जो है ना, चौ प्रकृति के, प्रकृति और मनुष्य के बीच जो प्रेम है उसकी दृष्टि से भी बहुत रमणीक है। सामाजिक पुत्री का परिवार के प्रति, ये वधू का और ससुराल के प्रति, ससुराल के लोगों के प्रति कैसा भाव होना चाहिए, इसकी शिक्षा की दृष्टि से भी मतलब बालिका शिक्षा, बालिकाओं को सामाजिक शिक्षा की दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण है। रस दृष्टि से भी बड़ा महत्वपूर्ण है। एक ही श्लोक में सारे रस आ गए। नवरस रुचिरा जो काव्य होता है ना तो यास्य तद्य शकुंतले हृदय संस्पष्ट उत्कंठया। सात्विक भावों की दृष्टि से नाट्य के जो सात्विक भाव उनकी दृष्टि से भी बड़ा महत्वपूर्ण अंक है। सामाजिक रीति नीति की दृष्टि से भी ये बड़ा महत्वपूर्ण है। और वनवासी भी वनवासी भी सामाजिक होते हैं, वह अपने आप को केवल तपस्वी कह करके समाज से बहिर्मुख नहीं कर सकते। इस दृष्टि से भी अंक बहुत प्यारा अंक है। इस प्रकार ये जो चतुर्थ अंक है, यह यह चाहे इसको कथानक की दृष्टि से, कथानक के विकास की दृष्टि से कहें, चाहे ऋषि चरित्र की दृष्टि से कहें, चाहे रस दृष्टि से कहें, यह अद्भुत अंक है। एक इसमें विशेष बात और है कि इस अंक में अभिज्ञान शाकुंतलम में जो कण्व हैं, जो शकुंतला के पिता वो ही रहते हैं पूरे अंक में, नायक पूरे अंक में नहीं है। और कण्व का तो जितना कहा जाए, कण्व के चरित्र का जितना विकास इस अंक में कवि ने किया है वो दुर्लभ है। पूरा जब हम पढ़ेंगे इस अंक को तो बहुत आनंद आएगा और बहुत ही परीक्षा की दृष्टि से भी यह अंक बहुत महत्वपूर्ण है। स्वतंत्र प्रश्न आ जाता है, चतुर्थ अंक का वैशिष्ट्य बताइए, अथवा चतुर्थ अंक की काव्यम काव्येषु नाटकम रम्यम तत्र रम्या शकुंतला, तत्रापि चतुर्थांक चतुर्थोंक श्लोकम श्लोक चतुष्टयम तत्र च, यह पूरा श्लोक दे करके और पूछ लेते हैं कि इसकी समीक्षा कीजिए। तो इस प्रकार चाहे प्रश्न किसी भी तरह से आ जाए, अभिज्ञान शाकुन्तलम का चतुर्थ अंक उसका हृदय है, यह बात हमको सिद्ध करनी है। आज के वीडियो में केवल चतुर्थ अंक की विशेषता ही होगी, अगले वीडियो में चतुर्थ अंक प्रारंभ करेंगे। बस आज इतना ही।